Hello my all lovely students, welcome you all in a computer session. Children, आज हम Taskbar कस्टमाइज का प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि कैसे Taskbar की सेटिंग हम चेंज कर सकते हैं, Taskbar को जैसे चाहे वैसे हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देखिए, एरो पे आप लोग का ध्यान होना चाहिए, ठीक है। आप लोग का पूरा ध्यान ये एरो पे होना चाहिए। आपका ये क्लास फोर का कंप्यूटर का चल रहा है, ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। सबसे पहला स्टेप क्या है आपका, राइट क्लिक करना है आपको, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये क्या है आपका, ये जो है हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये क्या है आपका, Taskbar है, ठीक है। जिसमें यहाँ पे ये जो होता है ऑप्शन, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे देखिए स्विच ऑफ ऑन और सारे ऐप्स वगैरह सारी चीजें होती हैं, ठीक है। होम बटन होती है आपकी। फिर यहाँ पे ये सारे आइकन्स होते हैं और यहाँ पे भी देखिए ये जो छोटे छोटे जो है ये पिक्चर्स दिख रहे हैं, ये सब क्या है, ये सब आइकन्स है, ठीक है। और इधर डेट एंड टाइम है और कनेक्टिव, आप कैसे इंटरनेट चला सकते हैं, इसका कनेक्शन यहाँ पे लैंग्वेज, ये सारी चीजें आपके Taskbar में शो हो रही हैं, ठीक है। आप लोग अपना पूरा फोकस एरो पे करिए, एरो जहां जहां भी जा रहा है उस पर आप लोग ध्यान दीजिए, ठीक है। अब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे राइट क्लिक, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे तो ये एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। अब इस डायलॉग बॉक्स में यहाँ पे देखिए आपको Taskbar सेटिंग दिख रहा है, ठीक है। एरो पे ध्यान दीजिए आप लोग, Taskbar सेटिंग पे क्लिक करेंगे, ठीक। अब एक विंडो ओपन हुई। अब इस विंडो में आप लोग को जानना क्या क्या है। ऐसे तो बच्चों बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं, लेकिन अभी आप लोग को जो जानना है वो ये है कि ये है आपका लॉक the Taskbar, ठीक है। ये जिस पे ऑन किया हुआ है ना, इसको ऑफ कर सकते हैं। अगर हम इसको ऑफ कर देंगे, ठीक है, तो आपका Taskbar लॉक नहीं रहेगा, ठीक है। इसको लॉक the Taskbar हमेशा करके रखते हैं जिससे Taskbar स्टेबल रहे, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन है आपका automatically hide the taskbar in desktop mode. अब इसको अगर आप ऑन कर देंगे तो अगर आप Taskbar नहीं यूज कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप Taskbar नहीं यूज कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली वो क्या हो जाएगा, हाइड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ, इस ऑप्शन को यूज करने के लिए सबसे पहले आपको इसको ऑफ करना पड़ेगा, फिर इसको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इसको ऑन करने के बाद नीचे देखिए Taskbar दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना। अभी को जब जब यूज होगा, जैसे यहाँ पे मैंने एरो किया यानी Taskbar का यूज है, ठीक है। अब इस पे आप क्लिक कर दीजिए, देखिए फिर से Taskbar अपीयर हो गया, ठीक है। यानी अगर ऑटोमेटिक हाइड का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे हम तो Taskbar क्या होगा, डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे शो नहीं करेगा और जब हम यहाँ पे एरो की करेंगे तो शो करेगा, ठीक है।
तो चलिए अब इसे ऑफ कर देते हैं और lock the taskbar on कर देते हैं, जिससे Taskbar यहाँ पे लॉक हो जाएगा, यानी हमेशा यहाँ पे Taskbar अपीयर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग को क्या जानना है, use small taskbar buttons. अगर हम इस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, इस पे हम क्लिक करेंगे जो तो Taskbar में देखिए यहाँ पे चेंज आया ना, यहाँ पे जो आइकन है ये इसकी साइज क्या हो गई, स्मॉल हो गई, यानी ये जो आइकन्स है ये इसकी जो साइज है इसकी स्मॉल साइज हो गई, छोटे छोटे बॉक्सेस हो गए, ठीक है। अब इस पे हम फिर से क्लिक करते हैं, देखिए फिर से इसकी जो साइज है ये क्या हो गई, बिग साइज हो गई, सारे जो आइकन्स थे, ठीक है। ये चीज समझ आ गया आप लोगों को। अब नेक्स्ट आप लोग को जो जानना है वो ये है कि आप ये taskbar location on screen, यानी Taskbar आप अपने स्क्रीन पे कहीं भी ऐड कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि Taskbar नीचे ही हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन है, ये तो बॉटम है आपका ऑप्शन है, बॉटम राइट साइड भी आप सेट कर सकते हैं अपना Taskbar, टॉप पे भी कर सकते हैं, लेफ्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे बॉटम सेलेक्ट किया हुआ है Taskbar, ठीक है। यूजुअली बॉटम नीचे ही दिखेगा आपको Taskbar, ठीक है, बट आप अपनी मर्जी से कहीं भी इसको कर सकते हैं ऐड, ठीक है। ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को। अब देखिए यहाँ पे, अब नेक्स्ट आप लोग को जो जानना है वो ये है कि कंबाइंड Taskbar बटन्स ये क्या होती है। इसको हम ऑलवेज हाइट लेवल पे ही करके रखते हैं, ठीक है। इसमें और भी ऑप्शन है, जैसे when taskbar is full, ठीक है, जब आपका Taskbar फुल हो जाता है, यानी नीचे आप अगर कई साथ एक एक ही बार में आपने कई सारी विंडोज ओपन कर दी हैं, तो नीचे अगर आपका Taskbar फुल हो गया है फिर आप इस ऑप्शन का यूज करेंगे, ठीक है, when taskbar is full. तो इससे क्या होगा कि आपके जो आइकन्स हैं वो उसमें कंबाइन हो जाएंगे, ठीक है, इसमें एडजस्ट हो जाएंगे। और नेक्स्ट है आपका नेवर। अगर आप नेवर पे क्लिक कर देंगे तो इसमें अगर आप देखिए नेवर पे क्लिक करते हैं तो क्या चेंज आता है, मैं प्रैक्टिकल दिखाती हूँ आप लोग को। नेवर पे क्लिक किए, अब यहाँ पे देखिए आइकन के साथ साथ उसका लेबल भी शो करता है, यानी ये क्या है, क्रोम क्या है, सर्चिंग है, साथ में डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट यूट्यूब भी जो मैंने वो ओपन करके रखा हुआ है, देखिए वो भी यहाँ पे लेबल भी दिखा रहा है, ठीक है। इसलिए हम नेवर पे नहीं करते हैं, ठीक है। अब नेवर पे ना करके हम फिर से क्या कर देंगे, ऑलवेज हाइड लेबल्स। तो अब क्या है, ओनली आइकन शो कर रहा है, ठीक है, आइकन की इमेज शो कर रही है। और अगर हम नेवर पे करेंगे तो आइकन की इमेज के साथ साथ उसका लेबल भी शो करेगा, ठीक है बच्चों। तो आप लोग को Taskbar में इतनी सेटिंग के बारे में जानना था, आपके चैप्टर में इतना है। आप अपना बुक ओपन करिएगा, ठीक है, उसमें Step by Step जैसे है आप इस वीडियो को देखिएगा, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। Thank you so much. And हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब आप लोग का जो भी कंप्यूटर का मैं बताऊंगी उसको आपको मैं प्रैक्टिकल करके भी बताऊंगी, ठीक है my dear children. Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, bye bye.